नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे नए चैनल JAT REGIMENT पे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Ashok Chakra विजेता COL JJ THOMAS के बारे में। Colonel Jojan Thomas का जन्म 22 मई 1965 को केरल के पथानामथिट्टा जिले के तिरुवल्ला के कुट्टूर गांव में हुआ था। उन्हें ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकादमी OTA से 11 JAT REGIMENT में कमीशन दिया गया। 8 मार्च 1986 को सेकेंड लेफ्टिनेंट के रूप में शॉर्ट सर्विस कमीशन पर। वह एक प्रशिक्षित पायलट भी थे और उन्होंने 6 साल तक आर्मी एविएशन कोर के साथ काम किया था। उन्हें defence services staff college, Wellington, Tamil Nadu में अधिकारियों के लिए प्रतिष्ठित स्टाफ कोर्स के लिए चुना गया था। 6 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को उन्हें मेजर के पद पर पदोन्नत किया गया। उसके बाद 16 दिसंबर 2004 को लेफ्टिनेंट कर्नल के पद पर पदोन्नति दी गई। उन्हें 2008 में आतंकवादी विरोधी अभियान चलाने के लिए 45 Rashtriya Rifles में भेजा गया था। 22 अगस्त 2008 को लगभग शून्य तीन तीन शून्य बजे जम्मू के कुपवाड़ा जिले में स्थित माछिल के घने जंगलों में कर्नल थॉमस को आतंकियों की उपस्थिति के बारे में जानकारी मिली। कर्नल थॉमस ने दो आतंकवादियों को नजदीक से मार गिराया। इसके बावजूद गंभीर बंदूक की गोली से घायल होने के बावजूद उन्होंने अपनी सुरक्षा के प्रति पूर्ण उपेक्षा दिखाई और लगे रहे। तीसरे आतंकवादी के साथ भीषण हाथापाई में उसे सफलतापूर्वक मार गिराया। कर्नल थॉमस और उनकी टीम कुल छह आतंकवादियों को खत्म करने में कामयाब रही। अंततः कर्नल थॉमस ने अपनी चोटों के कारण दम तोड़ दिया और सेवा में अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। Colonel Jojan Thomas को मरणोपरांत सर्वोच्च Ashok Chakra से सम्मानित किया गया। राष्ट्र द्वारा शांतिकालीन वीरता पुरस्कार प्रदान किया गया। वीर अधिकारी की पत्नी श्रीमती बीना थॉमस 26 जनवरी 2009 को राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल से Ashok Chakra प्राप्त किया। आज की वीडियो में बस इतना ही। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।